So hello guys, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने अपनी Indian Polity की क्लासेस जो है वो स्टार्ट की थी, राइट। और हमने अपना first chapter that is historical background of India उसे कंप्लीट कर लिया है और उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो भी हमने सारे के सारे कवर कर लिए हैं। गाइस, आज का जो lecture है वो हमारा रहने वाला है Making of the Constitution के ऊपर, ठीक है। इसमें, अ, Constitution से रिलेटेड, मतलब उससे, उसके बनने से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, वो सारी की सारी हमने इसमें इंक्लूड की हैं। लेकिन गाइस जो Chapter है वो थोड़ा लंबा है, तो मैंने क्या किया कि इसे, इसे भी पार्ट्स वाइज डिवाइड कर दिया है, ठीक है। देखिए पार्ट्स वाइज डिवाइड करने का देखिए एक ही, अ, मतलब इसका मोटिव होता है कि हमें जो है वो बर्डन थोड़ा कम पड़ता है, हम धीरे-धीरे चीज़ों को जो है वो समझते जाते हैं, ठीक है। सो आई होप कि आपको चीज़ें समझ आएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के lecture को। देखिए Demand for a Constituent Assembly, ठीक है। सबसे पहले हम डिमांड की बात कर लेते हैं कि कब से इसकी जो डिमांड होना स्टार्ट हो गई थी कि एक Constituent Assembly होनी चाहिए जो हमारा खुद का Constitution बनाए, ठीक है। देखिए सबसे पहला आइडिया जो था Constituent Assembly का, ठीक है, वो सबसे पहले किसने दिया था? एम एन रॉय जी ने। किसने दिया था? एम एन रॉय ने। और कब दिया था? इन 1934, राइट। ये चीज़ आप याद रखिएगा। उसके बाद क्या होता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस भी पहली बार ऑफिशियली डिमांड करती है Constituent Assembly का जो फ्रेम करे अपना Constitution ऑफ इंडिया। और ये कब कहा था इन्होंने? 1935 में, राइट। कब कहा था? 1935 में। अब देखिए Jawaharlal Nehru on behalf of INC, ठीक है, on behalf of Indian National Congress declare करते हैं that the Constitution of free India must be framed without outside interference, ठीक है, कि जो Constitution बनाया जाएगा इंडिया का वो क्या होना चाहिए, फ्री होना चाहिए विदाउट आउटसाइड इंटरफेरेंस, ठीक है, कोई भी आउटसाइड इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब हमारी खुद की Constituent Assembly बनेगी और हमारे खुद के लोग जो हैं इसे बनाएंगे, कोई भी आउटसाइड इंटरफेरेंस नहीं होगी, ठीक है। और साथ में उन्होंने कुछ चीज़ें कही थी वो आपको बता रहा हूँ। देखिए उन्होंने कहा था कि जो Constituent Assembly होगी ना वो क्या होगी, जितने भी इसमें, अ, पर्सन इंक्लूड किए जाएंगे वो सारे इलेक्टेड होंगे, ठीक है, इलेक्टेड होंगे and on the basis of adult franchise, ठीक है, किस पे? एडल्ट फ्रेंचाइजी पे, राइट। अब अगर आपको याद हो तो एडल्ट, अ, जो फ्रेंचाइजी कब आया था? 1999 में, 1919 में से इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। और इसमें जो 10% जो है इंक्रीज किया गया था इसे पॉपुलेशन तक, कब? 1935 में, ठीक है। सो ये चीज आप याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। The demand was finally accepted in principle by the British government, ठीक है, जो डिमांड है वो फाइनली एक्सेप्ट कर ली जाती है कब? बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है। और इसे ही हम क्या कहते हैं? अगस्त ऑफर ऑफ अगस्त ऑफर ऑफ 1940, ठीक है। जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आप इसको पढ़ेंगे वहां पे कि क्या-क्या चीज़ें हैं अगस्त ऑफर में, क्या चीज़ें हुई थी, ये सारा हिस्ट्री का पार्ट है, ठीक है। बट पॉलिटी में जब हमारा Constitution बनना स्टार्ट हुआ था तो थोड़ी-थोड़ी चीज़ें जो है इसमें लिंक्ड हैं इसके साथ, ठीक है। सो याद रखिएगा, इसी को हम अगस्त ऑफर बोलते हैं। अब देखिए क्रिप्स जी आए थे, अ, स्टैफोर्ड सर स्टैफोर्ड क्रिप्स आए थे, अब जो मेंबर हैं कैबिनेट के, ठीक है, came to India with a draft proposal, एक ड्राफ्ट प्रपोजल के साथ आए थे। क्यों? On the framing of an independent constitution, ठीक है, to be adapted after the world war two, ठीक है, एक प्रपोजल के साथ आए थे वो, ठीक है, किस लिए? ताकि जो इंडिया का जो है वो खुद का इंडिपेंडेंट एक Constitution बनाया जाए, राइट। बट कब अडॉप्ट किया जाएगा? आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू में, टू के बाद, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, जो ये प्रपोजल होता है ना, ठीक है, ये रिजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, क्या कर दिया जाता है? रिजेक्ट कर दिया जाता है, किसके द्वारा? मुस्लिम लीग के द्वारा, ठीक है। और अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो आपको पता होगा मुस्लिम लीग क्या चाहती थी, वो चाहती थी कि पार्टीशन हो, पहली चीज, ठीक है, इंडिया और पाकिस्तान अलग हो जाएं ये, राइट। और दूसरी चीज उन्होंने डिमांड की थी कि टू सेपरेट Constituent Assembly होंगी, ठीक है, टू सेपरेट Constituent Assembly होंगी, मतलब इंडिया की अपनी होगी, हमारी अपनी होगी, हम अपना Constitution जो है वो खुद बनाएंगे, ठीक है। और ये कब आया था? 1942 में, राइट। देखिए अब ये सब चीजें होती हैं, उसके बाद क्या होता है, finally a cabinet mission was sent to India, ठीक है, फाइनली एक कैबिनेट मिशन आता है इंडिया में, while it rejected the idea of two constituent assembly, ठीक है, क्या होता है, it rejected the idea of two constituent assembly and it put forth a scheme for the constituent assembly which more or less satisfied the Muslim League. देखिए पहले बात मैं बता दूं, देखिए आता कब है ये, 24 मार्च 1946 को, ठीक है, ये इंडिया में आते हैं, राइट। कौन कौन तीन मेंबर इसमें इंक्लूड किए होते हैं जो ब्रिटिश कैबिनेट के मेंबर होते हैं? एक लॉर्ड, लॉर्ड पैथिक, राइट, एक तो वही होते हैं sir Stafford, sir Stafford Cripps, right. और तीसरे जो मेंबर होते हैं वो होते हैं A V Alexander, A V Alexander, right. ये तीनों जो हैं इसमें इंक्लूड होते हैं, ब्रिटिश कैबिनेट के ही मेंबर होते हैं, ठीक है। सो ये आते हैं, ये रिजेक्ट कर देते हैं जो टू Constituent Assembly का आइडिया जो उसको रिजेक्ट कर देते हैं, लेकिन वो एक ऐसी स्कीम मतलब सामने लाते हैं जो मुस्लिम लीग जिसपे you know थोड़ा बहुत सेटिस्फाई हो भी जाती है और बाद में उसे मना रिजेक्ट भी कर देती है, ठीक है। अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी, अभी हम इसमें ज़्यादा, ए, मतलब घुसेंगे नहीं इसके अंदर, लेकिन मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ आपको। देखिए बेसिकली थ्री सेक्शंस में डिवाइड कर दिया जाता है, ये तो रिजेक्ट कर देते हैं ये वाली स्कीम, बट वो क्या कहते हैं उसके थ्री सेक्शन में डिवाइड कर देते हैं, जिसमें जो टू सेक्शंस होते हैं ना उसमें जो भी स्टेट्स इंक्लूड की जाती हैं वो मुस्लिम डोमिनेंट स्टेट्स होती हैं, मुस्लिम पॉपुलेशन डोमिनेंट स्टेट होती हैं, और एक में हिंदू पॉपुलेशन डोमिनेंट जो है वो स्टेट इंक्लूड की, स्टेट्स इंक्लूड की जाती हैं, राइट।
पहले जो मुस्लिम लीग इसे एक्सेप्ट कर लेती है पर बाद में क्या करती है, रिजेक्ट कर देती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी जो इसमें मतलब डिमांड से रिलेटेड। उसके बाद हम देखते हैं composition of the constituent assembly, ठीक है। अब देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है वाज कॉन्स्टिट्यूटेड इन नवंबर 1946, ठीक है, under the scheme formulated by the cabinet mission plan, ठीक है। अब देखिए फीचर्स क्या हैं इसके। The total strength of the constituent assembly was to be 389, ठीक है। अब 389 जो है वो टोटल स्ट्रेंथ होगी, ठीक है। अब ये कैसे डिवाइड की थी की गई थी मैंने आपको वो बता देता हूँ। देखिए 389 टोटल मेंबर थे, जिसमें से 296 जो है वो अलग कर दिए और 93 अलग कर दिए। 296 की जो है उसमें ब्रिटिश इंडिया के अंदर आएंगे और 93 जो है वो प्रिंसली स्टेट से चुने जाएंगे, ठीक है। अब 296 भी फर्दर डिवाइड था, जिसमें से 292 जो थे वो 11 गवर्नर प्रोविंसेस के थे और जो चार थे वो थे चीफ कमिश्नर प्रोविंस के, ठीक है। अब देखिए 11 गवर्नर प्रिंस कहाँ कहाँ से ली, ली गई थी? Madras, Bombay, UP, Bihar, central province, Odisha, right, Odisha, Punjab, north west frontier province, Sindh, Bengal and Assam, ठीक है। ये कुर्ग यहाँ पे आना था, थोड़ा वो उस साइड चला गया, गलत हो गया, ठीक है। Madras, Bombay, UP, Bihar, central province, Odisha, Punjab, north west frontier province, Sindh, Bengal and Assam, ठीक है। और जो चीफ कमिश्नर प्रोविंस के अंदर आएंगी वो कौन कौन सी थी? दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग, ठीक है, और ब्रिटिश बलूचिस्तान, याद रखिएगा, ठीक है। सो इस तरह से जो है वो डिवाइड किया गया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Each state, province and princely state were to be allotted seats in proportion of their respective population, ठीक है। याद रखिएगा कितना किया गया था, 10 लाख पे एक सीट थी, ठीक है, 10 लाख पॉपुलेशन से एक जो है वो निकल कर आएंगे, ठीक है। And seats allotted to each British province were to be divided among the three principal communities, और किस किस में डिवाइड की गई वो? मुस्लिम, सिख्स और बाकी जो जनरल, ठीक है। And in proportion to their population होंगे, पर किसी के किस पे बेसिस पे? पॉपुलेशन के बेसिस पे, ठीक है। और किस पे, तीनों पे डिवाइड की गई, मुस्लिम, सिख्स एंड जनरल में, ठीक है। जनरल जो बाकी लोग जो मतलब इंक्लूड किए जाएंगे, जनरल का मतलब यहाँ पे है जो मुस्लिम और सिख के अलावा जो और इंक्लूड किए जाएंगे, राइट। चलिए अगला देखते हैं। The representatives of each community were to be elected by members, याद रखिएगा the representatives of the each community, ठीक है, ईच कम्युनिटी के, के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो elect were to be elected by members of that community in the provincial legislative assembly, ठीक है, by proportional representation by means of single transferable vote. अगर आप आज के टाइम पे बात देखेंगे, देखिए जो प्रेसिडेंट जी के इलेक्शंस किए जाते हैं ना, वो इसी के थ्रू किए जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। The representative of princely states were to be nominated by the heads of the princely states. अब देखिए क्या डिफरेंस है, ठीक है, जो यहाँ से आएँगे ना वो तो इलेक्टेड होंगे, बट जो प्रिंसली स्टेट से आएँगे वो क्या होंगे, नॉमिनेटेड होंगे, ठीक है। सो अब इनको हम फिर से एक बार देख लेते हैं। देखिए ये थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है। देखिए इसमें आएँगे आधे इलेक्टेड जो होंगे इनडायरेक्ट इलेक्टेड, क्योंकि इनडायरेक्ट क्यों, यहाँ देखिए अगर आप ध्यान से इसे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the representatives of each community were to be elected by members of that community in the provincial legislative assembly, ठीक है। सो ये होंगे तो इलेक्टेड बट इनडायरेक्ट इलेक्टेड होंगे, ठीक है। सो इसको दो में डिवाइड कर दिया गया है, किसमें, एक तो कर दिया गया है इलेक्टेड जो इनडायरेक्ट होंगे और वो और दूसरे होंगे नॉमिनेटेड जो आएँगे प्रिंसली स्टेट से, और ये आएँगे ब्रिटिश इंडिया स्टेट से, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए अब इलेक्शन होते हैं जो ऑन जुलाई अगस्त 1946 फॉर 296 सीट्स, ठीक है, 296 सीट्स के लिए होते हैं। आईएनसी को मिलते हैं two, two, two hundred eight seats, Muslim League को मिलते हैं seven, seventy three seats, right. Now small groups, जो स्मॉल ग्रुप्स होते हैं और इंडिपेंडेंट्स होते हैं उनको मिलती है टोटल 15 सीट्स, ठीक है। और constituent assembly comprise representative of all section of Indian society, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होती है ना वो किस किस से मिलकर बनी होती है, जो हर जो इंडियन सोसाइटी हर सेक्शन के रिप्रेजेंटेटिव से, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम्स हो, Sikhs, Parsis, Anglo Indian, Indian Christian, S C, S T including womens, right. चलिए दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है और बहुत मेन चीजें हैं। पहली चीज, princely state did not join the constituent assembly, ठीक है। प्रिंसली स्टेट्स ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को ज्वाइन कभी किया ही नहीं, पहली चीज, ठीक है। दूसरी चीज, जो महात्मा गांधी जी थे वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर नहीं थे, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। प्रिंसली स्टेट ने ज्वाइन नहीं किया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को और महात्मा गांधी जी जो थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर वो नहीं थे, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे working of the constituent assembly, ठीक है। देखिए फर्स्ट मीटिंग होती है दिसंबर 9 1946 को, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, देखिए मुस्लिम लीग, अ, जो क्या करती है, मीटिंग को बॉयकॉट करती है and instead on a separate state of Pakistan, ठीक है। डिमांड करती है कि जो पाकिस्तान चाहिए उन्हें, ठीक है। सो जो मीटिंग होती है वो अटेंड की जाती है कितने मेंबर्स के द्वारा, दो हज़ार, ए, सॉरी, दो हज़ार बोल रहा हूँ, दो सौ ग्यारह मेंबर्स, ठीक है, 211 मेंबर्स के द्वारा, ठीक है। अब ये याद रखिएगा, ये भी बहुत फैक्चुअल चीजें हैं, तो ये आप याद रखिए। देखिए doctor Sachchidananda Sinha the oldest member was elected as temporary president of the assembly, ठीक है। <coughs> सॉरी, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे, ठीक है, वो टेम्पररी प्रेसिडेंट थे किसके, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, ठीक है। लेकिन परमानेंट, अ, मेंबर कौन बने, ठीक है, बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। याद रखिएगा, अगर परमानेंट अगर पूछा जाए फर्स्ट मेंबर जो कौन थे तो वो तो आएँगे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, अगर पूछा जाए परमानेंट मेंबर तो वो आएँगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। और एच सी मुखर्जी और V T Krishnamachari were elected as the vice president of the assembly, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट कौन थे दो, एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी।
ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ तक हम इसका आ, मतलब ये चीज़ कंप्लीट करते हैं। अब बारी आती है objective Resolution की, और ये हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अगर आपने पढ़ा है चीज़ें पहले से तो आपको पता होगा कि objective Resolution जो है, मतलब जो प्रियम्बल है वो इसका एक तरह से मॉडिफाइड वर्जन है, अगर आपको पता हो तो। ठीक है, प्रियम्बल इसी से ही मिलकर बना है, जो चीज़ें इसमें इंक्लूड की गई थी वही आप देखेंगे आगे चल के प्रियम्बल में भी इंक्लूडेड हैं, राइट। तो चलिए देखते हैं जवाहर, देखिए अब इस मूव किसने किया था, अभी फैक्चुअल चीज़ है, अगर आप कोई और एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, जिसमें ज़्यादातर फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, तो ये चीज़ें आपको याद रखना ज़रूरी है। ठीक है, देखिए Jawaharlal Nehru move the historic objective resolution in the assembly on December 13 1946। ठीक है, objective Resolution जो है वो मूव किया जाता है कब, दिसंबर 13 1946 को। ठीक है, it laid down fundamental and philosophy of the constitutional structure. अब इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड हम देख लेते हैं। पहली चीज़, this constituent assembly declare its firm and solemn resolve to to proclaim India as an independent sovereign republic and to draw up for her future governance and constitution. ठीक है, इसमें सिंपल सी बात की गई जो अब इंडिया जो है वो एक इंडिपेंडेंट सोवरन रिपब्लिक है। ठीक है, सोवरन का मतलब होता है that free from any foreign rule. ठीक है, अब कोई फॉरेन रूल यहाँ पे नहीं है, फ्री है इंडिया। ठीक है, सोवरन है। और रिपब्लिक मतलब कि जो हमारा हेड ऑफ द स्टेट है, हेड ऑफ द स्टेट है वो क्या है, इलेक्टेड है। ठीक है, रिपब्लिक का मतलब जो हेड ऑफ द स्टेट है यहाँ पे इलेक्टेड है। ठीक है, and to draw for her future governance a constitution, right. ये चीज़ आप याद रखिएगा, सोवरन रिपब्लिक हम आगे पढ़ेंगे प्रियम्बल में, इसकी मैं आपको एक जो स्टेटमेंट्स होती हैं इनकी, ठीक है, इनकी सॉरी इनकी जो डेफिनेशंस हैं वो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा, अभी के लिए आप सिर्फ इतना समझ लीजिए। ठीक है, पहली चीज़ इसमें ये इंक्लूड की गई, और ये सोवरन रिपब्लिक है, ये प्रियम्बल में भी वर्ड्स यूज हुए हैं। ठीक है, अगला, where in the territories that now comprise British India, the territories that now from that now form the Indian states and the such other parts of India as are outside India, and the states as well as other territories are willing to be constituted into the independent sovereign India shall be a union of them all. ठीक है, देखिए अभी की जो टेरिटरीज हैं ब्रिटिश इंडिया की, ठीक है, या जो टेरिटरीज हैं जो इंडियन स्टेट, ठीक है, या फिर ऐसी कोई जो इंडिया के बाहर है बट विलिंग है इन फ्यूचर इंडिया के साथ अंदर आने को, ठीक है, सो वो क्या है, इंडिया में क्या हो सकती है, इंक्लूड हो सकती हैं, और वो क्या बोला जाएगा, यूनियन ऑफ देम ऑल। ठीक है, इंडिया क्या होगा, union of all the states, right. चलिए अगला देखते हैं, where in the said territories whether with their present boundaries or with such others as may be determined by the Constituent Assembly and thereafter according to the law of Constitution shall possess and retain the status of autonomous units together with residuary powers and exercise all powers and functions of government and administrations save and except such powers and functions as are vested in or assigned to the union or as are inherent or implied in the union or resulting therefrom. ठीक है, देखिए इसका मतलब क्या है, बोलते हैं जो टेरिटरीज हैं, ठीक है, whether with their present boundaries, right, और with such other as may be determined by constituent assembly, चाहे वो Constituent Assembly से वो करे, ठीक है, या फिर जो अभी जो प्रेजेंट बाउंड्रीज हैं, राइट, या फिर कोई ऐसी चीज जो आगे चल के जो Constitution कोई लॉ बनाए, ठीक है, shall possess and retain status of autonomous unit, ठीक है, तो जितनी भी स्टेट हैं वो क्या रहेंगी, ऑटोनोमस रहेंगी, ठीक है, और उन्हें वो सारी की सारी पावर्स मिलेंगी जो मतलब जो गवर्नमेंट जो यूनियन के पास है उसको छोड़ के बाकी सभी की सभी पावर्स जो है ना वो दी जाएँगी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, सॉरी, अगला है wherein all power authority to a sovereign independent India is constituent parts and organs of government are derived from the people, ठीक है। अगर आप इस स्टेटमेंट को ढंग से देखेंगे तो इसका जनरल सा मतलब है डेमोक्रेसी, ठीक है, कि लोगों से ही जो है वो सारी की सारी पावर जो है वो आएगी, चाहे वो you know इसकी बात करें, इलेक्शंस की बात करें या और जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी कहाँ से ड्राइव होंगी, फ्रॉम द पीपल, ठीक है। सो इसका सिंपल सा मतलब है कि डेमोक्रेसी की बात की गई है यहाँ पे, right. Wherein shall be granted and secure to all the people of India justice, social, economic, ठीक है, देखिए सिक्योर किए जाएँगे पीपल का, ठीक है, जो लोग हैं इंडिया के, ठीक है, उन्हें सिक्योरिटी एकदम से प्रोवाइड की जाएगी, चाहे वो जस्टिस हो, सोशल सोशल हो, इकोनॉमिक हो, पॉलिटिकल हो, इक्वली स्टेटस मिला जाएगा of opportunity and before the law, freedom दिया जाएगा, thought, expression, belief, faith, worship, vocation, association and action, and subject of law and public morality, ठीक है। ये सारे के सारे वर्ड्स हैं, ये सारे के सारे वर्ड्स जो हैं आपको प्रियम्बल में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो objective Resolution है यही जो है वो प्रियम्बल आगे चल के बनता है, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन के साथ। Wherein adequate of safeguard shall be provided for the minorities, ठीक है, जो माइनॉरिटीज हैं, बैकवर्ड क्लासेस हैं, ट्राइबल एरियाज हैं, डिप्रेस क्लासेस हैं, ठीक है, इन सभी को क्या प्रोवाइड जाएगा, सेफगार्ड प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। Whereby shall be maintained in the integrity of the territory of the republic, ठीक है, integrity of the territory of the republic को क्या किया जाएगा, मेंटेन किया जाएगा, एंड इट्स सोवरन राइट्स, ठीक है, इसके जो सोवरन राइट्स हैं, चाहे वो लैंड पे हैं, सी पे हैं, एयर पे हैं, वो क्या किए जाएँगे, मेंटेन किए जाएँगे according to the justice and the law of civilized nations, right. चलिए, the ancient land attains its rightful and honored place in the world and makes its full and willing contribution to the promotion of world peace and the welfare of mankind, ठीक है, जो आगे चल के जो मतलब वर्ल्ड पीस के लिए पूरा का पूरा जो है कंट्रीब्यूशन किया जाएगा, और जो चाहे मैनकाइंड है, वेलफेयर ऑफ मैनकाइंड, इसके लिए भी क्या है, पूरा का पूरा क्या है, विलिंगली जो है कंट्रीब्यूशन किया जाएगा, राइट। एंड लास्ट जो है, this resolution was adopted by the assembly on January 22 1946, ठीक है, 1947, जनवरी 22 1947 में ये जो रेजोल्यूशन है इसे अडॉप्ट कर ली जाता है। It influence the eventual shaping of the constitution through all its subsequent stages, ठीक है। और जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जो objective Resolution है यही आगे चल के जो है हमारा प्रियम्बल बनता है, राइट। थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन के साथ इसी जो प्रियम्बल में इंक्लूड किया जाता है। सो जितने भी आपने यहाँ पे वर्ड्स देख, देखे हैं, इंटेग्रिटी की बात हो जाए या फिर सोवरन की बात हो जाए, रिपब्लिक की बात हो जाए, ये सारे के सारे वर्ड्स जो हैं आपको आगे चल के प्रियम्बल में देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर आप प्रियम्बल का भी अगर फर्स्ट पेज देखोगे तो उसमें भी ये सारी सारी चीज़ें जो हैं इंक्लूड की गई हैं, ठीक है। सो आई होप कि आपको आज का जो लेक्चर है वो पसंद या समझ आया होगा, ठीक है। देखिए एज सच चीज़ें जो हैं वो आसान तभी बनती हैं जब हम उसमें इंटरेस्ट लेते हैं, राइट। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आपके लिए चीज़ें मुश्किलें पता कब होती हैं, जब आप उसे इंटरेस्ट लेकर नहीं पढ़ते, ठीक है। जब आपको चीज वो चीज़ें समझ भी एक्चुअली तब आती हैं। अभी अगर यहाँ मैं बोलता रहूँगा, ठीक है, और अगर आपको कुछ समझ नहीं आया है, ठीक है, तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं मेरी भी गलती होगी, शायद मैं उस चीज़ को ढंग से ना समझा पाया हूँ, राइट। बट अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, तो तब भी आपको चीज़ें समझ नहीं आएंगी, और जब आप चीज़ें इंटरेस्ट लेकर पढ़ते हैं तो चीज़ें खुद ब खुद आपके लिए ईजी होती जाती हैं, ठीक है। ये मेरा खुद का मतलब एक पर्सनल एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है या मैंने खुद का एक्सपीरियंस ये चीज़ की हुई है, राइट। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। सो आई होप आपको आज का जो लेक्चर है वो समझ आया होगा। अगर समझ आया होगा तो लाइक करिएगा, नहीं समझ आया तो डिसलाइक करिएगा, लेकिन कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ज़रूर कि क्या चीज़ समझ नहीं आई है, ओके। और प्लीज़ शेयर करिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, ठीक है, ताकि उन वो लोग भी अगर उन्हें कहीं और समझ नहीं आ रहा है तो वो यहाँ के चीज़ों को समझ पाएँ, ठीक है। और हमारी अप्रोच आपको पता ही है, जैसे हम ये पूरा लेक्चर कंप्लीट करेंगे, आई मीन पूरे जो पार्ट्स कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस लेकर आएंगे, ओके। सो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर।